Subscribe कीजिए defence squad channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट डिफेंस वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। हेलो Defence Lovers, स्वागत है आपका DefenceGyaanSeries के एक फ्रेश एपिसोड में। आपको ध्यान होगा कि अभी हाल ही में पाकिस्तानी फाइटर्स द्वारा इंडियन एयर स्पेस में प्रवेश करने वाली एक फेक रिपोर्ट वायरल हुई थी और जबकि इसके साथ एक रिपोर्ट ये भी वायरल हुई थी कि पाकिस्तानी फाइटर्स को LOC के बेहद करीब देखा गया है। और ये जो दावा था ये खास करके इस आधार पर किया जा रहा था क्योंकि हाल ही में LOC के पास आसमान में एक स्मोक ट्रेल दिखाई दी थी, यानी कि धुएं की एक पट्टी जो कि अक्सर हाई फ्लाइंग एयरक्राफ्ट के पीछे बनती है। और आपने भी कभी न कभी वीडियोस में ऐसा देखा होगा कि अक्सर कुछ एयरक्राफ्ट हवा में उड़ान भरते हुए अपने पीछे एक सफ़ेद कलर की पट्टी छोड़ते हुए जाते हैं, जो कि कभी कभी ये तुरंत गायब हो जाती है और कभी कभी ये लंबे समय तक रहती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एयरक्राफ्ट के पीछे जो ये धुएं की पट्टी बनती है ये किस कारण से होता है? तो आज के एपिसोड में हम इसी के बारे में बात करेंगे। So without wasting any time let's begin. आप सभी ने इस बात को नोटिस किया होगा कि जब सर्दियों के मौसम में हम अपने मुंह से हवा बाहर की तरफ छोड़ते हैं तो हमारे मुंह से सफ़ेद कलर की भाप निकलती है और ये जिस कारण से होता है ये वही कारण है जिसकी वजह से एयरक्राफ्ट के पीछे भी सफ़ेद कलर का आपको धुआं दिखाई देता है। हालांकि एक्चुअल में वो धुआं नहीं होता है बल्कि एक तरीके का बादल होता है। और इस सब में एक बहुत ही सिंपल सा प्रिंसिपल काम करता है जो हमें लगता है कि आप सभी ने अपने स्कूल टाइम में जरूर पढ़ा होगा, जिसे हम कहते हैं कंडेंसेशन, यानी कि एक ऐसी घटना जिसमें पानी अपने गैसेस फॉर्म वाटर वेपर से एक लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होता है। और इसी वजह से एयरक्राफ्ट के पीछे जो स्मोक ट्रेल निकलती है उसे टेक्निकली कॉन ट्रेल कहा जाता है, जिसमें कॉन का मतलब है कंडेंसेशन और ट्रेल्स का मतलब है एक तरह की पट्टी, यानी कि कंडेंसेशन ट्रेल्स, जिसे आप वेपर ट्रेल्स भी कह सकते हैं। और एक कंडेंसेशन तब होती है जब एटमॉस्फेयर में गर्म हवा अचानक से ठंडी होती है और जिस वजह से जो उसके अंदर वाटर वेपर को होल्ड करके रखने वाली कैपेसिटी होती है वो लूज होने लगती है और फिर वाटर वेपर एक गैसियस फॉर्म से बदलकर एक लिक्विड फॉर्म में आता है। और जब यही वाटर वेपर ज़्यादा मात्रा में कंडेंस्ड होता है तो वो एक बादलों की ड्रॉपलेट का फॉर्म लेता है। लेकिन अगर एटमॉस्फेयर काफ़ी ज़्यादा ठंडा है तो होगा ये कि जब वो वाटर वेपर उस ठंडे वातावरण के साथ मिक्स होगा तो वाटर वेपर से पानी के फॉर्म में आने के बाद वो पानी जमने लगेगा और जिस वजह से बर्फ के छोटे छोटे क्रिस्टल बनेंगे। और जब यही प्रोसेस ज़्यादा अमाउंट में होती है और बाहर का टेम्परेचर बहुत ही कम होता है तब हमें ये बिल्कुल स्पष्ट रूप से एक सफ़ेद धुएं की तरह दिखाई देता है। और इसी वजह से जब एयरक्राफ्ट अधिक ऊंचाई पर उड़ रहे होते हैं तो उस ऊंचाई पर हवा एक तो पतली होती है और ठंडी होती है, लेकिन एयरक्राफ्ट के इंजन से जो एग्जॉस्ट गैसेस बाहर निकल रही हैं वो गर्म होती हैं और इसी वजह से जब ये गर्म एग्जॉस्ट गैसेस बाहर के ठंडे एटमॉस्फेयर के साथ मिक्स होती हैं तो उन गैसेस में जो वाटर वेपर मौजूद होता है वो लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होकर बर्फ के छोटे छोटे क्रिस्टल्स में जमने लगता है और फिर जिसके बाद वो हमें एक सफ़ेद धुएं की पट्टी की तरह दिखाई देता है। और ऐसा ही कुछ हमें हमारे सर्दियों के मौसम में हमारी कार्स या बाइक्स में देखने को भी मिलता है। आपने अक्सर नोट किया होगा कि सर्दियों के मौसम में ज़मीन में चलने वाले व्हीकल्स के साइलेंसर से भी सफ़ेद कलर का धुआं निकलता है।
और इसलिए आप ये भी कह सकते हैं कि ये कंडेंसेशन वाली जो प्रोसेस है ये तब भी होती है जब एयरक्राफ्ट लो ऑल्टीट्यूड पर होता है, लेकिन उस समय इस तरह की कोई भी स्मोक ट्रेल या कॉन्ट्रेल नहीं बनती है। और उसका रीज़न ये है कि उस ऑल्टीट्यूड पर बाहर के एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर इतना नहीं होता है कि वो वाटर वेपर से कन्वर्ट हुई लिक्विड ड्रॉपलेट्स को उसके वेपराइज होने से पहले उसे जमा सके। और आपको ये भी क्लियर कर दें कि ये सफ़ेद कलर की स्मोक ट्रेल केवल फाइटर जेट्स ही नहीं बनाते हैं, बल्कि ये किसी भी एयरक्राफ्ट द्वारा बन सकती है। बस डिपेंड करता है कि वो कौन से ऑल्टीट्यूड पर और कैसे एटमॉस्फेयर में उड़ान भर रहा है। और अगर आपके मन में ये भी सवाल आ रहा है कि अगर इंजन के एग्जॉस्ट गैसेस की वजह से कॉन्ट्रेल बन रही है तो फिर कुछ एयरक्राफ्ट और खास करके फाइटर एयरक्राफ्ट के विंग्स के पीछे कॉन्ट्रेल कैसे बनती है, क्योंकि फाइटर एयरक्राफ्ट का इंजन उसके विंग्स के नीचे तो नहीं होता है। तो बता दें कि फाइटर एयरक्राफ्ट के विंग के पीछे जो आपको कॉन्ट्रेल दिखाई देती है वो बनती है विंग टिप वॉर्टेक्स की वजह से। अब ये विंग टिप वॉर्टेक्स क्या है, तो ये हवा का वो सर्कुलर पैटर्न है जो एयरक्राफ्ट के विंग के पीछे हवा को लेफ्ट साइड में रोटेट करता है। और एक खास करके तब देखने को मिलता है जब fighter aircraft high G manoeuvres करता है, तो उस समय एयरक्राफ्ट के विंग के पीछे हवा का एक बवंडर बनता है और उसी बवंडर को कहते हैं वॉर्टेक्स। और चूंकि विंग से बनना है तो इसलिए पूरा नाम हुआ विंग टिप वॉर्टेक्स। और जब इस बवंडर में हवा घूम रही होती है तो इसके सेंटर में जो प्रेशर होता है वो कम होता है, और जब ये लो प्रेशर एक ज़्यादा ह्यूमिडिटी वाले और ज़्यादा ठंडे वाले वातावरण में बनता है तब एक सफ़ेद कलर की कॉन्ट्रेल दिखाई देती है। लेकिन आपको ये भी बता दें कि जो फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट हैं, यानी कि ऐसे एयरक्राफ्ट जिन्हें स्टेल्थ बनाया जाता है ताकि उन्हें आसानी से कोई भी डिटेक्ट ना कर पाए, तो उनमें इस तरह के वॉर्टेक्स इफेक्ट को अवॉइड किया जाता है। उनमें आपको इस तरह की कॉन्ट्रेल्स देखने को नहीं मिलेंगी और इसलिए इस तरह के एयरक्राफ्ट के विंग्स भी अलग तरीके से डिजाइन होते हैं। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि जब एयर शो के दौरान एयरक्राफ्ट अलग अलग कलर का स्मोक जनरेट करते हैं तो वो कैसे होता है, तो बता दें कि प्रोसेस उसमें भी बिल्कुल सेम होती है। बस फ़र्क इतना होता है कि अलग अलग कलर के स्मोक को जनरेट करने के लिए एयरक्राफ्ट इंजन के एग्जॉस्ट में एक खास तरह का मिक्सचर इंजेक्ट किया जाता है जिसमें कुछ कलरफुल डाइज या फिर एरोसोल के कुछ स्मॉल पार्टिकल्स शामिल रहते हैं। और जो ये सवाल है कि कुछ स्मोक ट्रेल्स या कुछ कॉन ट्रेल्स काफ़ी लंबे समय तक रहती हैं और कुछ बहुत जल्दी गायब हो जाती हैं, तो ऐसा क्यों होता है? तो अगर बाहर की हवा काफ़ी ज़्यादा ठंडी है, यानी कि उसका टेम्परेचर माइनस में है और उसमें ह्यूमिडिटी काफ़ी ज़्यादा है, तो लिक्विड ड्रॉपलेट्स को जो कि आइस क्रिस्टल के फॉर्म में कन्वर्ट हो चुकी हैं उसको वेपर में बदलने में यानी कि भाप में बदलने में थोड़ा लंबा समय लगेगा और इसी वजह से स्मोक ट्रेल्स काफ़ी देर तक दिखाई देती हैं। और वहीं अगर बाहर की जो हवा है वो ज़्यादा ठंडी नहीं है और उसमें ह्यूमिडिटी भी काफ़ी कम है तो पानी के जो ड्रॉपलेट्स हैं वो बहुत जल्दी भाप बनकर उड़ जाएंगी। तो इस वजह से जो आपको सफ़ेद कलर का बादल जैसा दिखाई दे रहा है वो भी जल्दी गायब हो जाएगा। और आप इन कॉन्ट्रेल के जरिए मौसम की कंडीशन भी जान सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर आपको कॉन्ट्रेल काफ़ी देर तक दिखाई दे रही है तो इसका मतलब यह है कि हवा में ह्यूमिडिटी काफ़ी ज़्यादा है और शायद तूफान आ सकता है। और वहीं अगर कॉन्ट्रेल जल्दी गायब हो जा रही है तो ह्यूमिडिटी काफ़ी कम है, यानी कि मौसम साफ रहने वाला है। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि एयरक्राफ्ट ब्लैक कलर का स्मोक भी छोड़ता है और इसका कारण बस यही होता है कि एयरक्राफ्ट के इंजन में जो कंबशन है वो सही से नहीं हुआ है और जो आपको ब्लैक कलर का स्मोक दिखाई दे रहा है वो कुछ और नहीं बल्कि इंजन से निकला हुआ अनबर्न्ड कार्बन है। और इस तरह का इश्यू आपको किसी भी डीजल या फिर पेट्रोल ऑटोमोबाइल व्हीकल में भी दिख जाएगा।
हालांकि ब्लैक कलर का स्मोक आपको आजकल के एयरक्राफ्ट में बेहद ही कम दिखेगा क्योंकि आजकल इंजन्स काफ़ी ज़्यादा एडवांस हो चुके हैं, लेकिन जो पहले जनरेशन के जेट इंजन्स आते थे उनमें कम्बशन का इशू रहता था, जिस वजह से वो ब्लैक कलर का स्मोक भी जनरेट करते थे। तो अब जब भी अगली बार से आपको आसमान पर सफ़ेद कलर का स्मोक दिखाई देगा, वो भी एक लाइन में एक पट्टी की तरह, तो आपको मालूम रहेगा कि ये किस वजह से हुआ है। तो हमारे आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही, और अगर आप इस वीडियो को यहाँ तक देख चुके हैं तो इसे लाइक करे बिना कहीं ना जाएं। बाकी इस एपिसोड को लेकर आप अपने सजेशंस और क्वेरीज कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं, और अगर आप उनमें से हैं जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।